Hello friends, welcome to study pre questions. इस वीडियो में हम आज कवर करेंगे 500 जीव विज्ञान प्रश्न का भाग एक, जिसमें हम 25 प्रश्न कवर करेंगे। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल स्टडी प्री क्वेश्चंस को सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं को क्या कहते हैं? ये क्वेश्चन बीपीएससी 2011 में पूछा गया है और सारे प्रश्न जो है बार बार पूछे जाते हैं। सही आंसर होगा हेलोफाइट। नमक युक्त मिट्टी में उगने वाले पौधों को हेलोफाइट कहा जाता है। बाकी नाम देखते हैं, जीरोफाइट। मरुस्थलीय क्षेत्रों में उगने वाले पौधों को जीरोफाइट कहा जाता है। दूसरा हाइड्रोफाइट, नाम से ही पता चल रहा है, पानी पर उगने वाले पौधों को हाइड्रोफाइट कहा जाता है, जैसे कि कमल का फूल आप देखे होंगे कि पानी पे उगता है। तीसरा है लिथोफाइट। लिथोफाइट यानी कि कड़ी चट्टानों पर उगने वाले पौधों को लिथोफाइट कहा जाता है। ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, साइटोलॉजी है। सही आंसर होगा कोशिकाओं का अध्ययन को साइटोलॉजी कहा जाता है। बाकी देख लेते हैं, जीवाणु का अध्ययन, इसे बैक्टीरियोलॉजी कहा जाता है। उसके बाद है फसलों का अध्ययन, फसलों का अध्ययन को एग्रोनॉमी कहा जाता है। और जनसंख्या का अध्ययन, ये क्वेश्चन भी बार बार पूछा जाता है, जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है डेमोग्राफी। जनसंख्या का अध्ययन डेमोग्राफी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? सही आंसर होगा तपेदिक। तपेदिक को हम टीबी या यक्ष्मा के नाम से भी जानते हैं। यह रोग फेफड़े को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संवहनी यानी कि वास्कुलर पौधों में पानी ऊपर किससे जाता है? तो पौधों में पानी ऊपर जाइलम टिश्यू से जाता है। हमेशा कंफ्यूजन रहता है जाइलम और फ्लोएम में। तो जाइलम में आप देख रहे होंगे कि जल वर्ड छिपा हुआ है, तो जब भी पूछे कि पानी में, पौधों में पानी ऊपर किससे जाता है तो जाइलम होगा। और ऊपर की चीज़ें जो भी खाद्य पदार्थ पौधों में बनता है और जो नीचे की ओर आता है वो फ्लोएम टिश्यू से आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानक जंतु विज्ञान में किस भाषा का उपयोग किया जाता है?
सही आंसर होगा जंतु विज्ञान में लैटिन भाषा का उपयोग किया जाता है। जंतु विज्ञान में नामकरण के लिए लैटिन भाषा का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा जीव अपनी त्वचा से सांस लेता है? सही आंसर होगा मेढक। मेढक अपनी त्वचा से भी सांस लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जेने-, जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन है? सही आंसर होगा आनुवांशिकता और विचरण। जेनेटिक्स आनुवांशिकता और विचरण का अध्ययन है। और एक क्वेश्चन पूछता है कि आनुवांशिकता का पिता किसे कहा जाता है? तो आनुवांशिकता का पिता ग्रेगर मेंडल को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? तो ग्रेगर मेंडल को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उपकर्ण ग्रंथि यानी कि पैरोटिड ग्लैंड का क्या कार्य है? ये क्वेश्चन Jssc CGL 2016 में पूछा जा चुका है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो पैरोटिड ग्लैंड का कार्य है कि सलाइवा को स्रावित करती है, सलाइवा यानी लार को स्रावित करती है। देखिए मनुष्य के शरीर में यानी कि मनुष्य के मुंह में तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती है। पहले जोड़ी जो होती है वो जीभ के दोनों ओर एक एक की संख्या में पाई जाती है, जिसे सबलिंगुअल कहते हैं, सबलिंगुअल ग्लैंड के नाम से जानते हैं। दूसरा जोड़ी जो होता है निचले जबड़े के बीच में पाई जाती है, उसे सबमैक्सिलरी ग्लैंड कहते हैं। और तीसरी जोड़ी जो कानों के नीचे ठीक कोने पर एक एक पाई जाती है, उसे ही पैरोटिड ग्लैंड कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मेंडल के आनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? सही आंसर होगा लैंगिक जनन। मेंडल के आनुवांशिकता का सिद्धांत लैंगिक ज-, लैंगिक जनन पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भ्रूण किसमें मिलता है? तो भ्रूण बीज में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण होता है। सही आंसर होगा क्लोरोप्लास्ट। पौधे के हरे भाग में प्रकाश संश्लेषण होता है। प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है कि पौधे के हरे भाग में सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा को ग्रहण करके पौधे वायुमंडल से CO2 और भूमि से जल प्राप्त करते हैं और कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं। और यह क्रिया में हरित लवक या क्लोरोफिल की उपस्थिति आवश्यक होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एड्स विषाणु के लिए सबसे ज़्यादा आजमाई गई दवा है। सही आंसर होगा जिडोवुडिन। ए जेड टी एड्स के लिए आजमाई गई सबसे ज़्यादा आजमाई गई दवा है। एड्स का फुल फॉर्म होता है acquired immuno deficiency syndrome. Next question देखते हैं, मानव शरीर में खाद्य वसा का पाचन अधिकतर कहाँ होता है? सही आंसर होगा आंत में। वैसे तो पाचन की क्रिया मुंह से ही प्रारंभ हो जाती है, मुंह के लार से ही, परंतु सबसे ज़्यादा पाचन जो है आपका आंत में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस सूक्ष्म जीव के द्वारा हेपेटाइटिस बी की बीमारी होती है? सही आंसर होगा वायरस। हेपेटाइटिस बी को हम पीलिया या जॉन्डिस के नाम से भी जानते हैं। आप लोग सुने होंगे कि यह एक लीवर की बीमारी है। लीवर यानी कि यकृत की बीमारी है। इसमें क्या होता है कि लीवर एक पित्त वर्णक को उत्पन्न करता है, जिसे हम बिलीरुबिन के नाम से भी जानते हैं। यही पित्त वर्णक जब ज़्यादा निर्माण होने लगता है तो यह शरीर के पेशाब में या शरीर के ब्लड में भी चला जाता है, जिससे शरीर का रंग पीला पड़ जाता है, आँखों का रंग भी पीला पड़ जाता है और पेशाब का रंग भी पीला पड़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निकट दृष्टि यानी कि मायोपिया रोग का संबंध किससे है? आसान क्वेश्चन है। निकट दृष्टि दोष ये आँख से संबंध है। निकट दृष्टि दोष में क्या होता है? यह नाम का जस्ट उल्टा होता है। इसमें निकट की वस्तुओं को रोगी अच्छे से देख लेता है, पर दूर की वस्तुओं को देखने में उसको कठिनाई होती है। उसी प्रकार दूर दृष्टि दोष में क्या होता है कि वह दूर की वस्तुओं को सही तरीके से देख लेता है, पर नज़दीक की वस्तुओं को देखने में उसको परेशानी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सी बीमारी को ब्रेकबोन बुखार भी कहा जाता है? तो ब्रेकबोन बुखार डेंगू को कहा जाता है। डेंगू फीवर भी वायरस के कारण होता है। कैसे होता है? तो यह एक मच्छर है जिसका नाम है ईडीस इजिप्टी, उसके काटने से यह रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्लाज्मा में जल का प्रतिशत होता है।
ये क्वेश्चन पिछले वीडियो में मैंने कवर किया था। प्लाज्मा में जल का प्रतिशत 90 से 92 प्रतिशत होता है, बाकी में से सात प्रतिशत प्रोटीन होता है और अन्य पदार्थ पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक कार्यशील महिला को प्रतिदिन कितना प्रोटीन लेना चाहिए? सही आंसर होगा 45 ग्राम। औसतन महिलाओं को 45 ग्राम और पुरुषों को 55 ग्राम प्रोटीन लेना चाहिए। वैसे तो प्रोटीन शरीर के वजन के हिसाब से लिया जाता है, पर औसतन अगर देखें तो महिलाओं के लिए 45 ग्राम और पुरुषों के लिए 55 ग्राम प्रोटीन लेना आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रक्त होता है। ये क्वेश्चन भी पिछले वीडियो में मैंने कवर किया था। सही आंसर होगा रक्त एक संयोजी, रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती है? तो सही आंसर होगा दीर्घ अस्थि में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लिटमस किसमें से निकाला जाता है? सही आंसर होगा लाइकेन। लिटमस से ही लिटमस पत्र बनाया जाता है, जिससे अम्ल और क्षार का पता लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन एक जीवित जीवाश्म कहलाता है? ये क्वेश्चन भी आजकल बहुत बार पूछा जा रहा है। सही आंसर होगा साइकस और जिंकगो, ये दोनों ही जीवित जीवाश्म कहलाते हैं। साइकस वाला ऑप्शन बहुत ज़्यादा रहता है, आप लोग देखे होंगे। तो अब जान लेते हैं जीवित जीवाश्म किसे कहते हैं। तो जीवित जीवाश्म वे जीव जो आज से लाखों वर्ष पहले पृथ्वी पर उत्पन्न हुए थे और किसी भी प्रकार का उस उनमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ। जितने भी जीव आते हैं तो प्रकृति के हिसाब से उनमें परिवर्तन होता है, पर कुछ जीव ऐसे हैं जो कि उन उनमें कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ है, उन्हें ही जीवित जीवाश्म कहते हैं, यानी कि लिविंग फॉसिल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विषाणु यानी कि वायरस क्या है? कोशिकीय, अकोशिकीय, एक कोशिकीय, बहुकोशिकीय। तो वायरस अकोशिकीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तेल प्रदूषण के नियंत्रण में प्रयुक्त होने वाला सुपर बग क्या है?
सही आंसर होगा जीवाणु विकृति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा प्रदूषण संकेतक पौधा है? तो प्रदूषण संकेतक पौधा है लाइकेन। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल स्टडी प्री क्वेश्चंस को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। Thanks for watching.